नमस्कार, मैं हूं sanjay sharma, आप देख रहे हैं 4PM news network. Parliament में जब प्रधानमंत्री के सामने खड़े होकर sanjay singh ने, aam aadmi party के सांसद sanjay singh ने बहुत तीखे तीखे आरोप प्रधानमंत्री के मुंह पर लगाए। मैंने उसी दिन अपने मित्रों से कहा था कि इन्होंने अपनी जेल यात्रा तय कर ली। प्रधानमंत्री के मुंह पर ऐसे बोलने की हिम्मत आमतौर पे किसी की हुई नहीं। वही हुआ, sanjay singh 6 महीने जेल में रहे और बाद में ईडी ने खुद कह दिया था इनकी जमानत में हमें कोई इतराज नहीं है, क्योंकि ईडी समझ गई थी इनके चक्कर में बाकी केस भी खत्म हो जाएगा। sanjay singh जब जेल से बाहर निकले तो गोदी मीडिया के चैनलों ने बिल्कुल हेडलाइंस चलाई, बड़े-बड़े बातचीत चलाई कि sanjay singh जो हैं वो मिल गए हैं बीजेपी से, बीजेपी की प्लानिंग है। ऐसी तमाम खबरें sanjay singh के लिए कही गई। लेकिन sanjay singh ने बाहर आकर, जेल से बाहर आकर भारतीय जनता पार्टी की जो धुलाई की है उसको भारतीय जनता पार्टी सालों तक याद रखेगी। सबसे बड़ा मुद्दा, सबसे कमजोर नस जो आरक्षण की है वो sanjay singh ने दबा दी। sanjay singh ने देश को बता दिया, जगह-जगह जाकर बता दिया कि भारतीय जनता पार्टी संविधान क्यों बदलना चाहती है, क्यों उसके बार-बार सांसद कह रहे हैं कि हमें 400 से पार सीटें चाहिए जिससे हम संविधान बदल सकें। ये बात सही है कि जब ये बात दलितों के बीच में चली गई कि भारतीय जनता पार्टी सरकार में आ गई तो आरक्षण जा सकता है, तो उसके बाद बीजेपी घबराई और मोदी जी ने कहा कि बाबा साहब खुद भी आ जाएं तब भी आरक्षण नहीं बदला जाएगा, गलत बात है। लेकिन समस्या यह है कि बीजेपी के नेताओं का, प्रधानमंत्री का लोगों पे भरोसा नहीं बचा है, उनकी बातों का भरोसा नहीं बचा है। sanjay singh से मैंने अनुरोध किया कि आइए कुछ चीज बातचीत करते हैं। मैं उनसे जानना चाहता था ये तेवर आए कहाँ से और क्या वास्तव में वो संविधान के बदलने के नाम पर वो जनता से सच बोल रहे हैं या गलत बोल रहे हैं। तो बहुत शानदार बातचीत की है मैंने sanjay singh से। मैं चाहता हूं आप वो सब बातें देखें ही नहीं, मुझे बताएं भी कि इस बातचीत को आपको लगा कैसा। तो मैं आपको ले चलता हूं sanjay singh के पास। उससे पहले एक छोटे सा रिक्वेस्ट ये करता हूं, चैनल को ज्वाइन करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलते हैं sanjay singh के पास और जानते हैं उनकी तीखी तीखी खरी खरी बातें कि क्या है sanjay singh के मन में। 4PM news network में स्वागत है संजय जी आपका। प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी सही कहती है, आप लोग गोरिल्ला युद्ध करते हैं, एक झूठा आरोप फेंकते हैं मार्केट में और उस पर हंगामा काट देते हैं। प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कहीं संविधान संविधान खतरे में नहीं है और आप लोग हर मंच पर, खासतौर से आप बड़े उग्र शैली में कह रहे हैं संविधान खतरे में, आरक्षण खतरे में। ये झूठा प्रचार क्या लग रहा है आपको कि वाकई में झूठा प्रचार कर रहे हैं? संविधान को कहाँ खतरा हो रहा है देश में?
देखिए, झूठ बोलने की मास्टरी तो अगर किसी के पास है और उसकी डिग्री किसी के पास है तो स्वयं प्रधानमंत्री जी के पास है। भारतीय जनता पार्टी का तो नाम ही है बड़का झूठा पार्टी। झूठ बोलने में उनको महारत हासिल है।
आप बताइए ना, झूठ बोलने के अलावा क्या करते हैं प्रधानमंत्री जी? मैं तो प्रधानमंत्री जी को कहता हूं, मोदी जी कहते हैं मेरी ये गारंटी है, वो गारंटी है। मैं मोदी जी को कहता हूं, मोदी जी की एक ही गारंटी है, झूठ बोलने की गारंटी। उन्होंने काला धन लाने के नाम पे झूठ बोला, पंद्रह लाख देने के नाम पे झूठ बोला, किसानों की आमदनी दो गुना करने के नाम पे झूठ बोला, एमएसपी के नाम पे झूठ बोला, रोजगार दो करोड़ नौकरियां हर साल देने के नाम पे झूठ बोला, महंगाई कम करने के नाम पे झूठ बोला, रुपया ताकतवर बनाने के नाम पे झूठ बोला। कौन सा एक ऐसा मुद्दा है जिस पे झूठ नहीं बोला प्रधानमंत्री? प्रधानमंत्री जी तो नाली के गैस से चाय बनवा देते हैं, ताली बजा के कोरोना ठीक कर देते हैं, थाली बजा के कोरोना ठीक कर देते हैं। प्रधानमंत्री जी तो, और बीजेपी को बारे में तो आपको कई शंका होनी नहीं चाहिए, झूठ की फैक्ट्री है। अब आपने जो सवाल पूछा उस मूल प्रश्न पे आते हैं कि हम क्यों कह रहे हैं कि संविधान खत्म हो जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
आपको शायद पता होगा, जब भारतीय जनता पार्टी की पिछली सरकार थी, यानी कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के जमाने में, उस समय संविधान समीक्षा आयोग बना था।
हाँ।
संविधान की समीक्षा के लिए आयोग गठित किया था बाकायदा अटल बिहारी वाजपेयी जी की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। उस कमीशन की एक रिपोर्ट भी आई। उसके बाद से आप अगर आरएसएस और बीजेपी का पूरा इतिहास उठा के देखेंगे, पूरे देश में तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का संविधान चलता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में भागवत का संविधान चलता है। और वो भागवत का संविधान क्या कहता है? आरक्षण खत्म होना चाहिए। ये स्वयं भागवत जी का बयान है। मनमोहन वैद्य जो उनके संयुक्त राष्ट्रीय महासचिव हैं, उनका बयान है कि आरक्षण से अलगाववाद को जन्म मिलता है। ये उनका बयान है, मेरा बयान नहीं है। और अब आपको आते हैं जो मोदी और अमित शाह और आरएसएस के विचारों को प्रचारित करने वाला व्यक्ति है, ये है अमित मालवीय।
ये
इसके सारे ट्वीट मैंने दिखाए थे और मैंने उस पर ट्वीट भी किया था, आप देख भी लीजिएगा। इसके ट्वीट है, मेरे नहीं है। इसने साफ तौर, जी हाँ,
तो इसमें आर-, आरक्षण के लिए क्या बोला है इन्होंने? आरक्षण के लिए क्या बोला है अमित मालवीय?
जाति आरक्षण खत्म होना चाहिए। तेजस्वी सूर्या बीजेपी का सांसद है, कहता है आरक्षण एक गंदा दलदल है। ये उसके बयान है, आधिकारिक बयान, कोई झूठी बात मैं नहीं कर रहा हूं, ये तो सच है ना। ये अमित मालवीय जो बीजेपी के और नरेंद्र मोदी जी के प्रचारों का, उनके विचारों का प्रचार करता है, विस्तार देता है, पूरे देश में उनके IT cell का हेड है।
संजय जी,
आप बताइए, ये कम्युनिकेशन का हेड है उनका, ये तो साफ तौर पे कह रहा है जातीय आरक्षण हर प्रकार के खत्म होने चाहिए।
तेजस्वी सूर्या का बयान है आरक्षण एक गंदा दलदल है। ये सारे बयान इनके पड़े हुए हैं।
मोहन भाग मोहन भागवत ने खुद कहा कि ये उनके बयान को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया, आरक्षण को जारी रहना चाहिए। अभी 8 दिन पहले कहा उन्होंने मोहन भागवत ने, और आप मोहन भागवत
अरे भाई एक चीज ये बताइए मुझे, जब प्रश्न उठने लगा तब ये बातें करते हैं, जब हमने इनकी नीयत पकड़ ली, इनकी चोरी पकड़ ली, तब ये सब बयान दिलवा रहे हैं। ये आप मुझे बताइए ना, क्या मंडल कमीशन का विरोध नहीं किया भारतीय जनता पार्टी ने? जब इस देश के पिछड़े वर्ग के लोगों को 27% आरक्षण दिया गया, उस समय बीजेपी ने बीपी सिंह की सरकार से समर्थन वापस ले लिया, उस सरकार को गिरा दिया जो पिछड़ों के हक में थी, वंचितों के हक में थी, समाज के ओबीसी वर्ग को आगे ले जाना चाहती थी।
ये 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 गलत ये गलत है।
हाँ बताइए।
उनकी सरकार में पिछड़ा प्रधानमंत्री है, आपकी सरकार में कौन प-, मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम पिछड़ा है? कम से कम मोदी जी तो पिछड़ी जाति से आते हैं, मोदी जी तो पिछड़ी जाति के हैं।
अच्छा, आपको शायद पता नहीं होगा, ये Aam Aadmi Party है। दिल्ली की 7 सीटों में से हमने एक सामान्य सीट से, सामान्य सीट से वाल्मीकि समाज के हमारे कुलदीप कुमार जी हैं, उनको वहां पे कैंडिडेट बनाया। इसलिए, और दिल्ली एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पर हम बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का संविधान पढ़ाते हैं सरकारी स्कूलों में। कोई एक राज्य हिंदुस्तान का बता दीजिए आप। तो इसलिए मैं आपको यह बताने की कोशिश कर रहा हूं कि इनका मकसद बहुत साफ है। ये भागवत जी का और आरएसएस का संविधान देश में लगाना चाहते हैं और बाबा साहेब का संविधान खत्म करना चाहते हैं। भागवत जी का संविधान कहता है आरक्षण खत्म होना चाहिए, वोट खत्म होना चाहिए। अब आप पूछेंगे वोट कैसे खत्म होना चाहिए? क्या हुआ सूरत में? इतने दिन से आप पत्रकारिता कर रहे हैं, कभी आपने सुना बगैर चुनाव के बीजेपी जीत गई वहां? बगैर चुनाव के। अरुणाचल में एक नहीं 10 विधायक भारतीय जनता पार्टी के बिना चुनाव के जीत गए अरुणाचल में। चंडीगढ़ में हमारा कैंडिडेट जीता, इंडिया गठबंधन का, Aam Aadmi Party कांग्रेस का। वोट सामने कैमरे के काट के, वो तो धन्यवाद दूंगा, आभार व्यक्त करूंगा माननीय सर्वोच्च न्यायालय का, चंद्रचूड़ जी का, कि उन्होंने कैमरे पर उसको पकड़ा और वहां पे अपना मेयर जिता दिया बीजेपी वालों ने।
अच्छा, सूरत में आप में सूरत में मुझे बताइए, सूरत में आपको अपने प्रत्याशी का ठिकाना है नहीं, वो भाग जा रहा है, इंदौर वाला भाग जा रहा है, तो आपके पास प्रत्याशी ऐसे हैं नहीं है जो आपके संग खड़े रहे?
अभी इंदौर में क्या किया इन्होंने, इंदौर में क्या हुआ देखिए। तो कौन, कौन से अपने प्रत्याशी, कौन से हमारा प्रत्याशी भाग गया?
सूरत में इंडिया गठबंधन का, इंडिया गठबंधन का प्रत्याशी, इंडिया गठबंधन में आप भी शामिल हैं।
हमारा प्रत्याशी, हमारा हाँ इंडिया, इंडिया गठबंधन। अच्छा चलिए एक मिनट के लिए मैं मान लेता हूं, उस प्रत्याशी का किस आधार पर कैंसिल कराया गया नॉमिनेशन? जो उसके प्रस्तावक हैं उनको खड़ा करके कि साहब हमने इनके, हम इन, हमारा नाम इनको ने गलत से डाल दिया, उसका पर्चा खारिज करा दिया। तो क्या अकेले इंडिया गठबंधन का प्रत्याशी था वहां पे?
बाकी प्रत्याशियों का कैसे पर्चा खारिज हो गया? मान लीजिए आपकी बात मैं मान लेता हूं कि चलिए ठीक है, वो भाग गया या चुनाव नहीं लड़ा, बाकी कैसे, बाकी नाम कैसे उठ गए
तो बाकी लोगों ने विड्रॉ कर लिया, बाकी लोगों ने विड्रॉ कर लिया।
बताइए ना हमको। तो यही तो मैं आपसे कह रहा हूं, आप उसको कह रहे हैं विड्रॉ कर लिया, मैं कह रहा हूं डंडे दिखा के विड्रॉ करा लिया। ये बुनियादी फर्क है। और एक बार नहीं संजय जी, पिछले दस साल का इतिहास उठा के देखिए, इन्होंने महाराष्ट्र में क्या किया, दो पार्टियां खत्म कर दी, शरद पवार जी की घड़ी चुरा ली, शिवसेना की तीर कमान चुरा ली। क्या किया इन्होंने मध्य प्रदेश में, वहां की सरकार को गिरा दिया, एक चुनी हुई सरकार को। कर्नाटक में चुनी हुई सरकार को गिरा दिया, उत्तराखंड में गिरा दिया, अरुणाचल में गिरा दिया। कितने राज्यों का नाम लूं, गोवा में जोड़ तोड़ करके सरकार बनाई इन्होंने। तो ये ईडी का, सीबीआई का, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का इस्तेमाल करके राज्यों को गिराना, पार्टियों की चोर।
संजय जी खरीदा खरीदता वही है
भाई हम तो अब तक सुनते थे सोना चोर, बाइक चोर, कार चोर, ये तो पार्टी चोर लोग हैं भाई, पूरी की पूरी पार्टी चुरा ले रहे हैं।
ये नया नाम निकाल दिया।
आप बताइए ना,
तो आपके विधायक सबके पार्टियों के विपक्ष के विधायक बिकने को तैयार बैठे, उनके अंदर इतनी नैतिकता नहीं है कि पार्टी छोड़ के उधर चले जा रहे हैं पैसे के लालच में। तो कोई
तो उनको लोग सिखाएंगे ना सबक, उनको सबक सिखाएंगे, उनको सबक सिखाएंगे। ये आपने ठीक बात कहा, और मैंने तो जब जेल से निकल के बाहर आया तब भी मैंने ये बात कही कि भाई जब आप विपक्ष की राजनीति कर रहे हैं तो आपको हौसला रखना होगा, लड़ने का, जेल जाने का, लाठी खाने का, मुकदमा लिखवाने का, और साहस से आपको काम करना पड़ेगा। डर के काम नहीं चलता राजनीति। तो जो डर गए वो चले गए इनके साथ, जिसको लड़ना है वो इनसे।
देखिए फायदा कहाँ, कहाँ किस पे फर्क पड़ेगा?
हम लोग लड़ रहे हैं।
प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं अब की बार 400 पार, कहाँ उड़ जाएंगे आप लोग तिनके की तरह 400।
कहाँ आप संजय जी कैसे, इसीलिए तो मैं कहता हूं बड़का झूठा पार्टी है ये। इसीलिए मैं कहता हूं मोदी जी की गारंटी है, झूठ बोलने की गारंटी है। किसान कह रहा है मोदी की गारंटी की कोई गारंटी नहीं है। महिलाएं कह रही हैं मोदी की गारंटी की कोई गारंटी नहीं है। नौजवान कह रहा है मोदी की गारंटी की कोई गारंटी नहीं है। आप मुझे बताइए, हमारे उत्तर भारत का, वो चाहे हरियाणा हो, पंजाब हो, राजस्थान हो, हिमाचल हो, उत्तराखंड हो, यूपी हो, बिहार हो, दिल्ली हो, यहाँ का नौजवान तैयारी करता था, परिश्रम करता था सेना में भर्ती के लिए। आपने चार साल की नौकरी कर दी, उसके पीठ में छुरा मारने का काम किया आपने। तो इसलिए सेना को भी आपने कमजोर किया, नौजवानों को भी आपने धोखा दिया। किस वर्ग को आपने छोड़ा? आप चार सौ पार का जो झूठ ये लोग बोल रहे हैं उसकी सच्चाई आपको याद दिलाऊं मैं?
पिछले दस वर्षों में चौदह चुनाव ऐसे हुए हैं जहां पर कि बीजेपी के नारे पूरी तरह से झूठे साबित हुए। बंगाल में गए बोले 200 पार, आई तिहत्तर। झारखंड में गए बोले पैंसठ पार, आई तेईस। महाराष्ट्र में गए बोले डेढ़ सौ पार, आई एक सौ पांच। कर्नाटक में गए बोले एक सौ तीस पार, आई पैंसठ। हरियाणा में गए बोले पचहत्तर पार, आई चालीस। दिल्ली में आए बोले पैंतालीस पार, आई आठ। मिजोरम में गए बोले इक्कीस पार, आई एक। और अब कह रहे हैं चार सौ पार, चार सौ पार, चार सौ पार। जनता कह रही है तड़ी पार, तड़ी पार, तड़ी पार। इनको तड़ी पार करनी है।
ऐसा क्या आप आप ये जो है ना, ये आपकी ये जो भाषा है ना, संसद में आप जेल, आप उसी उसी दिन आपने जेल यात्रा तय कर ली थी जब प्रधानमंत्री के मुंह पे आप भाषा नारे लगा रहे थे ना, आपने कहा था कि ये अपनी जन्मपत्री ले
मैं बता रहा हूं आपको क्या फर्क पड़ गया, तो क्या तो क्या फर्क पड़ गया? राजनीति में अगर आप हैं, नहीं राजनीति में आप हैं तो आपके लिए लोग तालियां भी बजाएंगे, माला भी पहनाएंगे, कंधे पे भी उठाएंगे और आपको जेल भी जाना पड़ सकता है, मुकदमे भी लिखवाने पड़ सकते हैं। ये तो आपके अपने हौसले के ऊपर है कि आप उसके बाद लड़ते हैं या घर बैठ जाते हैं। तो हम तो तैयार हैं इनसे हर तरह का जोखिम उठाने के लिए। और भाषा, आप इस देश के साथ बेड़ा गर्क कर रहे हैं इस देश का।
देख
आप कह रहे हैं आपकी संपत्ति उठाकर मुसलमानों को दे दी जाएगी। ये भारत के प्रधानमंत्री की भाषा है, ये दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के प्रधानमंत्री की भाषा है। आपको दस साल में आपका कोई रिपोर्ट कार्ड नहीं है बताने के लिए।
तो वो बता रहे तो बता
आपने बिजली पे क्या किया, पानी पे क्या किया, शिक्षा पे क्या किया, इलाज पे क्या किया, रोजगार पे क्या किया, काला धन पे क्या किया। आपके पास बताने के लिए एक एक विषय नहीं है। आप फिर वही हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान का पुराना घिसा पिटा रिकॉर्ड बजा रहे हैं।
संजय जी वो तो चेता रहे हैं गरीब आदमी।
किसको संपत्ति नहीं, ये बात मैं अपनी पूरी कर, किसको संपत्ति दे दी आपने? हिंदुस्तान की सारी संपत्ति संजय जी इन्होंने उठा के अपने दोस्त अडानी को दे दी। कोयला अडानी को, गैस अडानी को, बिजली अडानी को, पानी अडानी को, सड़क अडानी को, पोर्ट अडानी को, एयरपोर्ट अडानी को, स्टील अडानी को, रेल अडानी को, सेल अडानी को, बैंक अडानी को। बताइए क्या नहीं दिया? ढाई लाख करोड़ का कर्जा अडानी को। और इनके बाद तो इस देश की संपत्ति तो आपके दोस्त लूट रहे हैं। आपके चंद दोस्तों ने देश की बैंकें खाली कर दी। नीरव मोदी मेहुल चौकसी बीस हजार करोड़ लेके भाग गया, विजय माल्या दस हजार करोड़ लेके भाग गया, नितिन संदेसरा छह हजार करोड़ लेके भाग गया, ललित मोदी तीन हजार करोड़ लेके भाग गया। कोई जवाबदेही है? आपने तो देश की सारी संपत्ति लुटा दी अपने दोस्तों के ऊपर। पंद्रह लाख करोड़ रुपए चंद पूंजीपतियों का माफ किया आपने। दो सौ लाख करोड़ रुपए का कर्जा हिंदुस्तान के ऊपर है। पैंतालीस वर्षों की सबसे ज्यादा बेरोजगारी आपके राज में है। आपने इस देश का बेड़ा गर्क कर दिया और भाषा आपकी अभी भी वही है।
कभी आप गए वहां महाराष्ट्र में, आप शरद पवार को जो चौरासी साल की अवस्था में उनको कह रहे हैं वो भटकती आत्मा है, उनकी मरने की कामना कर रहे हैं।
वो
उद्धव ठाकरे कह रहे हैं नकली सेना है। कभी कहते हैं पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, कभी कहते हैं दीदी ओ दीदी। आप टपोरी छाप भाषा बोल रहे हैं, सड़क छाप भाषा, प्रधानमंत्री हो।
ये तो आप भी आप भी आप भी आप भी उनके लिए कह रहे हैं टपोरी छाप, ये आप भी तो प्रधानमंत्री के लिए टपोरी छाप कह रहे
कभी जर्सी गाय, भाई ये भाषा टपोरी छाप भाषा है। अगर देश का प्रधानमंत्री पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, जर्सी गाय, कांग्रेस की विधवा जैसे शब्दावली का प्रयोग करेगा, अरविंद केजरीवाल को बदनसीब और अर्बन नक्सल जैसे शब्द इस्तेमाल करेगा, तो मैं ये कहूंगा ये सड़क छाप टपोरी छाप भाषा है, ये भारत के प्रधानमंत्री की भाषा नहीं हो सकती।
हैं। आप भी प्रधानमंत्री को सड़क छाप और टपोरी कह रहे हैं, फिर भाषा आपकी भी ठीक नहीं।
मैं कह रहा हूं उनकी भाषा, उनकी भाषा जो है, आप किसी से भी पूछ लीजिएगा समझदार आदमी से कि ऐसी भाषा कौन बोलता है, सड़क छाप टपोरी छाप लोग बोलते हैं, ये प्रधानमंत्री की भाषा नहीं है।
आप प्रधानमंत्री की किसी बात पे यकीन नहीं कर रहे। उन्होंने देश की जनता के सामने कहा कि अगर खुद बाबा साहब आ जाएंगे तब भी वो संविधान नहीं बदल सकते, लोग झूठ बोल रहे हैं। ऐसी बात कौन सबके सामने?
तो ये तो बाबा साहब का अपमान है। कोई बाप अपने बेटे का कत्ल करेगा क्या? कोई मां अपने बेटे का कत्ल करेगी क्या? बाबा साहब ने जिन्होंने इस देश का संविधान बनाया, जिन्होंने दलितों, पिछड़ों, शोषितों, वंचितों को अधिकार दिया, वो बाबा साहब क्यों संविधान को बदलेंगे भाई? आप बाबा साहब को क्यों चुनौती दे रहे हैं? क्यों बदलेंगे वो संविधान?
आप दलितों को भड़का रहे हैं।
नहीं, देखिए ऐसा है, मेरे कर्म मेरे कार्य जो लोग जानते हैं वो जानते हैं मैं हमेशा समाज के वंचित लोगों के पक्ष में खड़ा रहा हूं। एक नहीं अनेक हजारों उदाहरण मिलेंगे आप, हजारों। उसमें हमारे अपने लोग हमसे नाराज भी रहे हो, लेकिन हमेशा मैं सच्चाई के साथ खड़ा रहा। नहीं, समाज के वंचित लोगों को अधिकार मिलना चाहिए, इसलिए मैं ये बात कह रहा हूं। अब इस देश में चुनाव नहीं होगा अगर गलती से बीजेपी जीत गई। खुलेआम कह रहे हैं अमित शाह, खुलेआम अमित शाह कह रहे हैं पचास साल राज करेंगे, पुतिन मॉडल लागू होगा यहाँ पे, किम जोंग वाला, चुनाव होंगे ही नहीं।
ये कहां से ले आए? ये कहां से ले आए आप? पचास मतलब पचास साल कह रहे हैं कि वो पब्लिक इतनी खुश हो जाएगी, पचास साल तक हमें शासन करने को देगी। ये कहां कहां
अरे बहुत खुश है पब्लिक, बहुत खुश है पब्लिक। खाली डेढ़ करोड़ बच्चों की जिंदगी ही तो बर्बाद हुई है पेपर लीक में, खाली पचास लाख लोग ही तो मरे हैं कोरोना में। खुश तो है पब्लिक, बहुत खुश है। इलेक्टोरल बॉन्ड का भ्रष्टाचार देख के कितनी खुश है पब्लिक। और मोदी जी कह रहे हैं तो ट्रेलर है अभी, ट्रेलर इतनी, ट्रेलर इतना खतरनाक है तो पिक्चर कितनी भयानक होगी, आप कल्पना कीजिए।
तो आपके नेता ने भी तो वहां आरोप लगाया, एनआईए ने लगाया कि आपने भी टेरर फंडिंग कर ली है।
ये कब का मामला है?
चौदह से ये मामला चल रहा है, दस साल हो गए। हर चुनाव में ऐसे ही झूठी बातें लोग करते हैं। मैं इसीलिए कहता हूं, इस देश ही नहीं पूरे दुनिया की सबसे बड़ी झूठ बोलने की फैक्ट्री अगर कोई है तो भारतीय जनता पार्टी। इसलिए जब इन लोगों से लड़ता हूं तो कई बार आप लोगों को लगता है बड़ी तल्ख भाषा का प्रयोग कर रहा हूं, लेकिन ये लोग हैं ऐसे, इन्होंने इस देश को बर्बाद कर दिया है। यहाँ के कौमी एकता और भाईचारे और अमन को चकनाचूर कर दिया। और कोई हिंदू मुसलमान का भी सवाल नहीं है। संजय जी, आप ब्राह्मण हैं, आप इनके खिलाफ जिस दिन बोलेंगे आपको भी उठा के अंदर कर देंगे। कोई हिंदू मुसलमान का सवाल नहीं है। मेरा नाम भले Sanjay Singh है, लेकिन अभी आपने देखा छह महीने पकड़ के जेल में रखा, केजरीवाल को जेल में रखा। इनके खिलाफ जो बोलेगा उसके साथ ये आतंकवादियों जैसा व्यवहार करेंगे,
अरे आप तो मेरे चैनल पर तो मत बोलिए, पिछले चैनल में मत बोलिए।
उसकी हत्या भी करवा सकते हैं।
पिछली बार मेरे ऑफिस में आके एक इंटरव्यू किया था, इंटरव्यू गया और वो जारी हुआ, 24 घंटे बाद मेरा सरकारी मकान उन्होंने 100 पुलिस वाला लगा के खाली करा दिया आपके चक्कर में। अब दोबारा आप मेरे ऑफिस तो दोबारा
तो मैं पिछली बार पिछली बार किसी चैनल पे मैंने इंटरव्यू दिया था, उसके 24 घंटे बाद मेरी अरेस्ट हो गई। मैं तो बुरा नहीं मानता।
तो आप बहादुर हैं संजय जी, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि गांव में जाओ तो वो ये लोग ये कहते हैं कि हमने दलितों को, पिछड़ों को, वंचितों को, 80 करोड़ लोगों को दो वक्त का राशन दिया है, तब देश में।
ये भारत की ये भारत की दुर्दशा की गाथा आप गौरवान्वित होकर सुना रहे हैं प्रधानमंत्री जी। ये और भी दुर्भाग्यपूर्ण है कि 77 साल की आजादी के बाद इस देश के लोगों को पांच किलो राशन के लिए बयासी करोड़ लोगों को आपने लाइन में खड़ा कर दिया। और अमित शाह का बेटा जिसको बल्ला पकड़ना नहीं आता वो बीसीसीआई का चेयरमैन बन के घूम रहा है। तो दिखाई पड़ रहा है ना फर्क कि आपकी सरकार किसके लिए काम कर रही है। चंद पूंजीपतियों के लिए, बड़े लोगों के लिए, अपने दोस्तों के लिए आप काम कर रहे हैं। ये बुनियादी
लेकिन लेकिन एक बात है, आप लो, आप लोगों ने भी नैतिकता का मान तो नहीं रखा। आपका मुख्यमंत्री इतने महीनों से जेल में बंद है, आप मुख्यमंत्री नहीं बदल रहे हैं। वो लोग कहते हैं कि नैतिकता का, मोरलिटी की बात होती तो जेल से कोई थोड़ा।
नैतिकता नैतिकता भाजपाइयों से ही सीखनी पड़ेगी। भाजपा वाले भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते हैं तो लगता है ओसामा बिन लादेन अहिंसा पे उपदेश दे रहा है, डाकू गब्बर सिंह अहिंसा पे उपदेश दे रहा है। भाजपा वाले भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलेंगे। इसी शराब घोटाले में जिसमें ये आरोप लगा रहे हैं aam aadmi party पर, बावन करोड़ रुपए, साठ करोड़ रुपए शरद चंद्र रेड्डी नाम के व्यक्ति से लिया, जिसको ईडी ने कहा कि ये किंग पिन है, मुख्य घोटालेबाज। आप मुझे बताइए, कोई कार्रवाई हुई? बीजेपी के नेताओं से कोई पूछताछ हुई? उसके घर गई ईडी सीबीआई कोई कार्रवाई करने के लिए?
तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये एक बेबुनियाद और झूठे आरोप लगा के आपने केजरीवाल जी को जेल में डाल दिया। जो आदमी दिल्ली के लोगों के लिए शिक्षा का, इलाज का, बिजली का, पानी का, तीर्थ यात्रा का इंतजाम करता है, आपने उसको जेल में डाल दिया बेबुनियाद और झूठे आरोप लगा के। तेईस दिन तक आप उसको इंसुलिन नहीं दे रहे हैं और बाद में कह रहे हैं इस्तीफा दे दो। तो मणिपुर का जो मुख्यमंत्री है, जहां पे एक साल से हिंसा हो रही है, जहां पे कारगिल योद्धा की पत्नी को निवस्त्र करके घुमाया गया, महिलाओं के साथ दरिंदगी होती है, उसको इस्तीफा नहीं देना चाहिए। अजय मिश्रा टेनी को इस्तीफा नहीं देना चाहिए जिसके बेटे ने चार किसानों को कुचल के मार दिया। पहलवान बेटियों को न्याय नहीं मिलना चाहिए। वो प्रज्वल रेवन्ना जिसके लिए प्रधानमंत्री प्रचार करने गए थे, आप बताइए ना मुझे, आप आप कल्पना कर सकते हैं हजारों वीडियो उस दरिंदे के आए, उसके मां समान औरतों के साथ उसने दरिंदगी की, हाथ जोड़ रही है, गिड़गिड़ा रही है वो महिलाएं, और प्रधानमंत्री उसकी पीठ ठोक रहे हैं, कह रहे हैं इसी को वोट देना।
किसी ही देश के किसी टीवी चैनल की हेडलाइंस में खबर देखी आपने रवन्ना की?
तो कैसे, यही तो मैं कह रहा हूं ना, ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है इस देश के लिए, खासतौर से मीडिया के लिए, मीडिया के हर वर्ग के लिए ही दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन मीडिया की जो भूमिका होनी चाहिए, और आज बड़ा अच्छा ऐड भी निकाला है कांग्रेस वालों ने कि किस तरह से गोदी में बैठा हुआ है मीडिया, और इसीलिए अब तो गांव-गांव में लोग गोदी मीडिया कहने लगे।
संजय जी, आप जब जेल से निकल रहे थे तो इसी मीडिया के बड़े-बड़े टीवी चैनलों की सुर्खियां थी कि ईडी ने Sanjay Singh पर मेहरबानी क्यों दिखाई। शो हो रहे थे कि आप बीजेपी के साथ मिल गए हैं।
अब हो रहे हैं कोई शो? अब कोई शो हो रहे हैं? <laughs> आप अपनी बात में फंस गए।
तो लेकिन क्यों क्यों? हाँ, नहीं क्यों करते हैं ये ऐसा? ये लोग क्यों करते हैं ऐसा?
<laughs> अब कोई टीवी चैनल वाला दिखा रहा है मुझे?
हाँ, हाँ, आपने दिखा। तो आपने हमला कर दिया ना आके बाहर।
तब बताइए,
लेकिन बताइए क्या माहौल, क्या माहौल बना दिया इन्होंने।
तब बताइए।
आप निकले जेल से और पूरे पूरे दिन ये चला रहे हैं कि बीजेपी ने के, के इशारे पे Sanjay Singh मिले।
बिल्कुल। हाँ, तो
आपको बुरा नहीं लगा? अच्छा सच बताइए।
अब हाँ, तो इसीलिए तो मैं मैंने इसीलिए आते ही उनकी सारी बातों पे विराम लगा दिया ना, सारी अटकलों पे विराम लगा दिया, उनके मन को घोर निराशा भी हुई, और उसके बाद सारे टीवी चैनलों ने दिखाना बंद कर दिया, बंद कर दिया, बंद कर दिया। हम अपना काम कर रहे हैं, हम 4PM से बात कर लेंगे और किसी चैनल से बात कर लेंगे, यूट्यूब चैनल से बात कर लेंगे, हमें कोई जरूरत नहीं है।
हम्म, ठीक बात है। हम्म, हम लोगों का भी नंबर लग जाएगा।
आज सोशल आज आज तो आज सोशल मीडिया का माध्यम जो है बहुत मजबूत माध्यम बन चुका है, इसलिए
दोबारा, दोबारा सरकार, दोबारा सरकार आई तो यूट्यूब भी बंद हो जाएगा। <laughs> अच्छा लग नहीं रहा दोबारा ये आ गया तो यूट्यूब भी बंद हो जाएगा, हम लोगों की, हम लोगों का भी बंद हो जाएगा।
तो क्या क्या बंद करेंगे? यूट्यूब बंद करेंगे, फेसबुक बंद करेंगे, ट्विटर बंद करेंगे, इंस्टा बंद करेंगे, क्या क्या बंद करेंगे? जिस आदमी की क्रेडिबिलिटी बन जाती है ना, तो जर्मनी में भी बैठ के अगर ध्रुव राठी एक वीडियो बनाता है तो उसको लोग व्हाट्सएप पे एक एक घर में पहुंचा देते हैं।
हम लोग गूगल लेके
तो sanjay sharma का यूट्यूब चैनल मान लीजिए बंद भी कर देंगे तो आप चौराहे पे खड़े होके कहीं बना दीजिएगा वीडियो, वो भी पहुंच जाएगा हर व्हाट्सएप पे।
तो हमें हम ये बात तो ठीक है, विश्वसनीय विश्वसनीयता रहनी चाहिए।
उसकी चिंता मत कीजिए। उस, उसको
Sanjay Singh जी, केजरीवाल जी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज कल जो टिप्पणी हुई है वो आपको सुकून देने वाली होंगी। पूछा कि अंतरिम जमानत क्यों नहीं दे सकते, क्या लग रहा है कि केजरीवाल जेल से बाहर आ जाएंगे, 9 तारीख को आएंगे तो दिल्ली की 7 सीटों पर कितना असर पड़ेगा, ईमानदारी से बताइए।
देखिए, मैंने कोर्ट के नियमों का पूरी तरीके से पालन किया, बावजूद इसके सुप्रीम कोर्ट में दो बार ईडी ने मेरा नाम ले लिया, ईडी के वकील ने। तो इसलिए मैं कोर्ट के मामले में कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा, प्रतीक्षा करूंगा, जो भी निर्णय आएगा उसके बाद ही कोई बात बोलना ठीक रहेगा।
अच्छा चलिए, मैं कोर्ट पे नहीं पूछ रहा, लेकिन केजरीवाल बाहर निकलते हैं तो दिल्ली की सातों लोकसभा सीट पे क्या असर?
लेकिन बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा, बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा। और सिर्फ दिल्ली की सीटों पे नहीं, पंजाब है, हरियाणा है और भी दूसरे राज्यों में जहां पे वो जाएंगे इंडिया गठबंधन के प्रचार के लिए, निश्चित रूप से बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा। और मैं एक न्यूनतम अनुमान लगा रहा हूं, न्यूनतम अनुमान लगा रहा हूं, बीस सीटों पे फर्क पड़ेगा अरविंद केजरीवाल के बाहर।
आप लोगों ने कितनी सीटें? 30 सीटें,
बीस, बीस सीटों पे कम से कम न्यूनतम।
20 सीटें, 20
हाँ,
20 सीटें। आपने प्लानिंग कर ली कि अगर अरविंद केजरीवाल जाता, पूरा देश ये मान रहा है कि जो आज टिप्पणी थी 9 तारीख को शायद जमानत मिल जाए, मोस्ट प्रॉब्ली 10 को बाहर आ जाए, दिन कम बचेंगे, 15 दिन बचेंगे। क्या प्लानिंग कर ली है aam aadmi party ने कि केजरीवाल के बाहर निकलते ही कहां कहां जाना है?
पूरी तैयारी है हमारी।
बता पाएंगे कौन कौन से राज्य में जाएंगे?
अब वो अब भी बताना ठीक नहीं होगा, निर्णय आने दीजिए,
लोग तो लोग अनुमान क्या लगा रहे हैं कि
निर्णय निर्णय आने दीजिए। बस मैं आपको इतना कह सकता हूं कि कम से कम बीस सीटों पे फर्क पड़ेगा।
अच्छा ये मत बताइए कहाँ कहाँ जाएंगे, एक बता दीजिए, बड़ा लोगों को मन में कौतूहल है, लोग कह रहे हैं कि बनारस से चुनाव लड़ सकते हैं अरविंद केजरीवाल।
इसकी मुझे कोई जानकारी नहीं है। तो अगर मुझे अगर मुझे जानकारी नहीं है तो अभी इस बात, इस खबर के को मैं कोई पुष्टि नहीं कर सकता हूं।
बड़ी चर्चा, बड़ी चर्चा।
तो
आपका मन है कि वो बनारस से चुनाव लड़े हैं?
अब पहले उनको निकल के आने दीजिए, फिर बात करेंगे।
आप वो तो अरविंद केजरीवाल तो उस तरह के हैं, वो आप सब उनके भाई की तरह, परिवार की तरह घर में रहते हैं, वो घर से बात करते हैं, आप लोगों को पता है।
अभी फिलहाल बात, अभी तो बात करना संभव नहीं हो पा रहा है क्योंकि मेरी भी मुलाकात जेल प्रशासन ने कैंसिल कर दी। तो जैसे ही बाहर निकल के आते हैं तो बाकी सारे विषयों पर बात होगी, विस्तार से बात होगी।
इसको, इसको बड़ी सफाई से पन्नी काट रहे हैं, आमतौर पे आप बता दिया करते हैं, लेकिन इस सवाल पे आप काट रहे हैं, पता नहीं।
मैं कह रहा हूं कि बाहर आ जाने दीजिए।
Sanjay Singh की इच्छा क्या है? हम, हम पार्टी की बात नहीं कर रहे, Sanjay Singh की इच्छा क्या है कि क्या केजरीवाल बनारस से चुनाव लड़ेंगे प्रधानमंत्री?
देखिए, किसी भी राजनीतिक दल में सामूहिक निर्णय ही सबसे महत्वपूर्ण होता है, तो इसलिए आने दीजिए बाहर, फिर उसके बाद बताते हैं।
क्या लग रहा है इंडिया गठबंधन की जो स्थिति बन रही है तीसरे चरण के बाद जो उभर रही है, उसके बारे में आपको क्या लग रहा है जो दो चरणों में कम मतदान हुआ शुरू के?
देखिए, मैं सिर्फ एक ही चीज से आकलन कर रहा हूं कि प्रधानमंत्री की बौखलाहट, उनकी हताशा इस बात का संकेत है, जो भाषा वो प्रयोग कर रहे हैं, अमर्यादित भाषा, इससे ये साफ तौर पे लग रहा है कि उनके मन में भी घबराहट है और वो चुनाव हार रहे हैं। दो चरणों के और तीन चार, तीसरा चरण भी हो गया, तीन चरणों के चुनाव के बाद स्थिति बिल्कुल साफ हो चुकी है कि बीजेपी सत्ता से जा रही है। 300 से ज्यादा सीटें इंडिया गठबंधन की आएंगी, इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी और कुछ वादे जो इस देश के लोगों के साथ हमने किए हैं, जैसे कि ये अग्निवीर योजना है, अब सेना में जैसे पहले भर्ती होती थी वैसे ही भर्ती होगी। ये अग्निवीर योजना के नाम पे 4 साल की नौकरी देके जो नौजवानों को धोखा दिया गया था उसको बदला दिया, बदला जाएगा। और रोजगार के नाम पे, किसानी के नाम पे, महंगाई के नाम पे इस देश की जनता को जो ठगा गया है, धोखा दिया गया है, उसको हम लोग ठीक करने का काम करेंगे। और इसी वचनबद्धता के साथ अब देखिएगा इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी और काम करेगी।
एक आखिरी सवाल, पूरे चुनाव में आपको क्या लगता है बीजेपी के खिलाफ सबसे बड़ा मुद्दा क्या गया जो जनता के बीच में गया और बीजेपी को उसको बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा?
देखिए, गांव-गांव में ये बात फैल चुकी है कि आरक्षण खत्म होगा, संविधान खत्म होगा और वोट की ताकत छीन ली जाएगी, नंबर एक। दूसरा, प्रधानमंत्री ने महंगाई और बेरोजगारी 10 सालों में आसमान पर पहुंचा दी, इस बात की पीड़ा और कष्ट हर व्यक्ति को है। तीसरा, तानाशाही का शासन लोकतंत्र में पसंद नहीं करते और खासतौर से भारत के लोगों की मानसिकता मैं बता दूं, यहाँ लोग ज्यादा किसी की तानाशाही वानाशाही पसंद नहीं करते। तो इसलिए आपने चुने हुए मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया, वो चाहे झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी हों, दिल्ली के 3 बार के चुने हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी हों, उनको आप इंसुलिन नहीं दे रहे हैं जेल के अंदर, उनकी पत्नी से आतंकवादियों जैसे मुलाकात करा रहे हैं। तो ये सारी चीजें लोग इसको अच्छा नहीं मान रहे हैं, तो इसलिए ये बात भी उनके खिलाफ गई। कांग्रेस पार्टी का खाता आप सीज कर दे रहे हैं, जिस खा-, जिस किसान के खाते में 400 रुपए है उसके यहाँ ईडी भेज दे रहे हैं। ईडी सीबीआई को आपने मजाक बना दिया है, वो होमगार्ड की तरह काम कर रही है, किसी के यहाँ पहुंच जा रहे हैं, किसी को थप्पड़ मार दे रहे हैं, किसी को अंदर ले जा रहे हैं, झूठे बयान दिला रहे हैं, ये है, पार्टियां तोड़ रहे हैं, ये चीज लोग पसंद नहीं
ठीक बात है, ये सब चीजें माहौल बना रहे हैं। बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया संजय जी, आपने इतना कीमती समय दिया, मुझे बहुत बहुत आभार, थैंक यू.
करते।
तो ये थे Sanjay Singh जी, जेल में रहा है छह महीने लेकिन तेवर कम नहीं हुए। खरी खरी बातें आपने इनकी सुन ली, समझ ली, और अब मैं वक्त है आपका कमेंट का, आपके राय का, ये बातचीत कैसी लगी जरूर बताइएगा। शुक्रिया, थैंक यू.